कि जो लिडरान हैं एक्टिविस्ट हैं उनको ही परिविंदर जी ने बुला है उनको ही यहां पर रियाद किया गया है और पूरी तरह से समाजिक है हमारे विशे रस्तु यह है कि जो अधिकार मिला है पिछडों को दरितों को वो समाप धोरा और इसकी सुरुआत बहुत पहले सुई जब नरसिम्मा रावजी की सरकार थी उन्होंने निगी करार का रास्ता के बोला लेकिन मंडल कमीशन कैसे लागू हो उस मंडल कमीशन में मैं यहां ही बता लिए लगपक 85 प्रस्त कुषिलित भी सामिर अगर आग आग आएटी में इंगिनेरी कालिजिस में आएटी में मुस्लिम समाथ की कुछ शंख्या बढ़ी है तो यह स्रे जाता है पूरों प्रधानमंत्री बीपी सिंगी को जिनोंने मंडल कमीशन के कालिए अगर आरच्छ समाथ होता है तो मुस्लिम भी प्रभावित होंगे ओवी सी भी प्रभावित होंगे यसी यस्टी तो प्रभावित होंगे ही शिरू काथ अपनी लडाई तो लड़ता है तिरूर ट्राइब भी नहीं लड़ता मुस्लिम भी नहीं लड़ता और पिछड़ा भी नहीं लड़ता आज एक बड़े देता असत्रकास यादोजी जो यादो महाश्वा के होंशी में बात कर रहा है कि में बड़ा प्युस्त रहता हूंका किस मामने में Jewish लें लेगना की समाइयों वैच्छे होती हुँ हमने काि भाय है जहाएगी कंजना गर हज्रों से पंचायर, बैठर, शादी होती ही रही है, आगे भी होती ही, और जिसके वोजर से आग की कुछ भागेदारी बढ़ी है, उसका भी ध्यान दो. मेरे ही नेत्रत में, कुछ शिच्चा में जिसके पुछड़ों को आरक्षट मिला था, तो लणाई लड़ी गेंगेदा, वो सालों के लिए मुझे OBC नेता धनी लगी थे, क्योंकि OBC के अदर राजमीटी चेतना है, अगर मैं राजमीटी में हूँ, या कोई इसमें राजमीटी है, उसका भ्यक्तिगर स्वार्थ कुछ न कुछ रहता है, लेकि सामाधी कांदोरन में भ्यक्तिगर स्वार्थ नहीं रहता, अपने वो जलाना पढ़ता है, कपाना प होता है। मिलता कुछ नहीं है। मिलता है तो पूरे समाज को मिलता है। बाबा साहब डाक्टर अम्बेदकर में जो आरच्छों की लडाई लेड़ी कुछ उसका भाइदा सभी को मिला। और जो ये सामाजी का अंग्रोमन्ट चला था। मंडम कमिक्सन लागूर करो वर्ना कुछी खाली करो। काशी नामजी के मेत्वत में 28 दिन तक संसत का घ्रा हुआ था। एक इस मुद्धे के अंदर जान आ गई। और जब देविला जी लिपी सिंजी की संकार छोड़के चलेंगे। तो वीपी सिंजी को सुझाओ दिया। सरद्यादो जी थे, पास्वान जी थे, और सारे मों की मंडल कमिशन लागूर करो। जो कमी है समर्थन घटा है उससे पराबर हो जाए। वीपी सिंजी का विशाल जिदे था, उन्होंने आरंचन कागू किया। तो मैं आपको बता रेना चाहता हूं कि अगर जलितों का कोई आरंचन बचा है। यसी एस्टी का तो हमारे परिशन के द्वारा बचाने हूं। यह जो भी। यह इसलिए जब पांच आरंचन भी हो दिया, आधे करितान भी में जारी हुआ, तो हमने परिशन बनाया था यसी एस्टी। तब जाके तीन संबधानिक सहसोतन कराकर के आरंचन बचाया ह। अब हमें D.O.M. बनाया है। D.O.M. की डोपी खतम हो गई है। तो इसलिए पारिशन पारिशन उसमें भी है। पारिशन का मतलब होता है कि संगठरों का संगठर। तो और आरंचन बचाना वुमीजी का भी है और मुस्रिब का भी है गलिद का भी है। तो जोड़ी ओयम नहीं लिखा है लेकिन फरक नहीं पड़ता। इसलिए एक टोपी किसलिए किसका संगेज है आरंचन बचाने के लिए। चार पाच लाग बैर लाग पड़ा हुआ एक एकिन संगान। मैं संसद भवन में चाहे वकलेश यादों मिल जाए चाहे धर्मेंदर यादों मिल जाए कोई पैपोड आती मिल जाए। मुस्लिम भी हो जाए। तो मैं कहता हुआ आप लड़ते क्यों नहीं। संताइफ परसट का आपका आरंचन मिला। आप आपका परसट तक नहीं पहुच पाए। उसके पहली बत किया जा रहा है आपके। तो कोई अधर ही नहीं पड़ता। जब मुलायम शिंदी पहले हैं वोक्यमंत्री बने लिए। तब प्राइबेट सेक्रेट्री ओएस्टी ये सेक्रेट्री बनाने के लिए कोई घूजर यादव बाइकॉट का नहीं मिला। मंडल कमीशन जब बना और दुबारा जब तिबारा चीप मिनिस्टर मुलायम शिंदी बने तो यादव रखने लगे। प्राइबेट सेक्रेट्री डियम बनने लगे सट्री बनने लगे। जो आरक्ष्ण के बचे से। लेकि अब यह आरक्ष्ण समाथ हो रहा है। जैन्यार सुना राव जी की जो शुरुआत करी गई नीती है। जो शुरुआत करी गई नीती है। कि नीजी करण, आउसोर्सिंग, ठेकेदारी, तो सरकार के अंदर काम बढ़ना लगी ठेकेदारी पर। तो किसका घाटा हो रहा है। एक मुस्लिम का, एक OBC का, एक तलिक का घाटा हो रहा है। क्योंकि साबाजी का अंदोलन में प्रधान बनने का, लाख मुख बनने का, एंपी या मेरे मंत्री बनने का चांस नहीं होता है। इसलिए लोग आते में ही लडाई है। यही कारण है, यह सब खार्मा होता चरा जा रहा है। अगर आज 310 इंवस्टी सरकार की हैं, तो 400 से ज्यादा इंवस्टी प्राइवेट सेंटर में हैं। वहाँ पूर्वी का बेटा, लोग का बेटा, तलित का बेटा प्रोफेसर और टीचर नहीं बन पाएगा। स्टाप नहीं हो पाएगा। टैमिशन नहीं ले पाएगा। आज 5,000-6,000 मिनियरिंग कालेजेज हैं। सरकार के 304 लों होगे बाकी प्राइवेट सेक्टर में। इसी तरीका से M.B.A. में हैं। लेकि समाजिक चेतना नहीं हैं। कुछ जातीयां हैं तलितों हैं अब वो इस O.B.C. में। पुराजिक लड़ाई तो लड़ती हैं। संता की लड़ाई तो लड़ती हैं। संता की लड़ाई बेक्तिज़त ज्यादा होती। समाजिक लड़ाई में अपने को हमन करना अपना हमन करना पड़ता हैं। करना पड़ता है भाइदा आपके अवलाद को न मिले तो आपके रिस्तेतार को मिलेगा विराजरी को मिलेगा समाज को मिलेगा इसलिए यह लगाई आगे नहीं जा पाते हैं तो जो बर्तमान माहोल है सब के ऊपर बड़ाबर खमला हो रहा है इसलिए हमने सोचा और अच्छन के अलावा भागेदारी यह सारे विसे हैं मारे कि एक विसे पर हमें कठा हुई जैसे जैसे जागरती हो रही है पटवारा बढ़ता जा रहा है चारादम इस संकुठन बनते जायन है चार आदमी संकुठत बनाके खड़ा हो जाता पाचा आध trafficking घराया नीकामा जीघग comentarios掉 के सम्माल में धोड़ार तामें प्रदेश में बहुत तेजी संखड़ा करें तो मैं आपसे यह कह रहा है कि एक इनों मिलें एक कोडिनेशन आपका जो भी संखठन है उसका अस्तित्त के उपर कोई आच नहीं आई और एक कोडिनेशन हो हमारे सुझेश जयातों जी मेरे ये समाज ये तो मतलब समाज का बड़ा दर्द है एक बात इनकी अभी याद आती है कि इनों का बाई सब पचास लाख लोगों पूतारा जाएदी हुए मुझे बड़ी खुची हुए तभी जाकर के हुकोमते हिले कि हमारी भावेदारी चाहिए तो इसलिए आपका संखठन जहां है जैसका अतास रहेगा यह पारिषं संखठनों का संखठन है पारिषं का मतलब होता संखठनों का संखठन तो अगर दो महीने में भी दस बीस हजार संखठन ए कंठा हो जाए और संख का अपने अस्तित बचा भी रहेगा किसी भी हुकोमत को हिलाया जासानता है और इस प्रियोर को मैंने 20 साथ किया हूँ संभल रहा है 95 में हमने परिशन बनाया एसी एस्टी बाला 20 साथ तक संभल रहा है आज किसी को मुश्किल होती है रामिल्ला मैदान भरता लेकिन हमारे लिए मुश्किल नहीं होता अब इसका यहां प्रियोर यसी एस्टी में नहीं हो करके OBC में और आदवाश्य में भी होना चाहिए हमारे साथी पर्मेंदर यह सारा पर्मेंदर का काम हुआ किया हुआ हमारे कुछी हो आपुलार आप इसके सहियों की मैं कुछी लाल कुछी थोड़ा बहुत लोगों को बोला यस्टी बर्माजी ने कुछ किया कुछ जिन वही की को बाद में हमें ने शामिल किया तो शुरुआत महां सुभी इनकी तो जो 20 साथ का प्रियोग और सफल रहा और कोई जाती आधार हमें नहीं रहता है कालिख पार्टी हो जाती आधार पर चलते ओ बीसी पिए ओ तो जाती आधार पर चलते लेकिन जाती आधार पर नहीं चलाया और सफल रहा सब को लेकर के चलने का उसी तरीके से अब यह सफल होगा तो हमारे लिए मुश्किल अभूने वाला नहीं है उसका यह पहला का नहीं ना कोई दीन की बात होगी ना कोई यहां पर राजनीती की बात होगी कि अधिकार की बात होगी एकिता की बात होगी सिख्षा में आपके आरचट का कवाड़ा होता जारा है नमगरी में आरचट का कवाड़ा होता जारा है जो होती वीज़ को तच साल, पाड़ल मेल मिला था शिष्टा में आ रहा केवाल औकेवाल मंदल कमिशन के वजह से उवकी संगा आया के माथते हैं। कोई लोल समाठ बनाया, कोई आदो बनाया, कोई सेंठ बना वजया भती बनाया बना के रखुन लेकिन यह आपका इजिकार कहा है। जाटियां तो पहले भी रही हैं आज भी है उकल भी रहे और जातियों को पंचायद करना बड़ी बात नहीं है लेकि जातियों के पंचायद से क्या अधिकार भीता है हजारों वर से गलिश की जातियां यहां थी पंचायदे खुब होती थी बाबा साथ डाक्टर अंगेत कर थे अंग्रेजियों से लगकर थे जो आरच्षण दिलाया 1932 में उस अधिकार को जैसे आगे आई न कि पंचायद को जैसे आगे नहीं है मैं इसलिए शुरुआत में बहुत देना चाहता हूं कि कोई वाई ने हैंड बिल नहीं लिख पाई यह संगठन बिल भी ताजा है लेकिन इसका इसके उपर परमेंदर काम कर रहे थे उठी एक टीम काम कर रहे है आज एक टीम बहुत बड़ी हो जाएगी और इसके बारे में पहले आपको चर्चा भी नहीं हुई है इसलिए मैं घूमिका बता रहे हैं कि यह हमारा जाएगन होगा तो साइब मुझे अंत में बोलने के और शक्ता होगी तो तब तक आपको पता लगए होगा पता लगए हैजा कि यह संगठन का क्या मंख से लगए कि इसलिए काफी लोगों को विस्तार बिना पता होगा तो भूमिका के रूप में एक प्रिश्टी भूमि अभी तक हम ने रखा है और एक बात और पता अगर राश्ट भक्त सक्से ज़्यादा कोई है सच बता तो राश्ट भक्त वही है जो भागेदारी की बात करता वही राश्ट भक्त हो सकता है इस देश के उपट तुर्क, मंगोर, उजमेकिस्तान, इराग, इराग, इंगलेंड, पुर्तगाल, समने राश्ट किया क्यों राश्ट किया है, हम जातियों में बटे दिए और एक ही जाती के पास सारा माल हो, और सारी ताकत हो, तो बाखी जाती क्या एक होंगे, एक होकर ते क्या दुस्मन को रोकेंगे, उन्नीस वा सैटालिस के बाद ही, इस देश को कोई गुलाम बनाने के देश सोच भी नहीं सकता, वरना यह देश दो हजार वास तक गुलाम ना वेलेक जंडर के हमने के बास में क्यों नीस सो सैटालिस किसी में बुलाम बाद का, जातीयों में बठने को जैसे, जातीयों में तो हमने बाटा नहीं है, प्रमपाधी जोस्ता ने बाटा, लेकिन जाकियों को बाद कर पो उनको यह कहा कि तुम्हारा पेसा अतराई है यह उधारत देते हैं जो मैं बाद को कहूँगा कलाईू लाट कलाईू जब कलकता के उपर हमला किया और जहाद से जब उतरा अपने सैनिकों के साथ और कलकता के लोड़ चलने लगा खेतों से खलिहानों से हजारों लाखों लोग खड़े होके देखने लगे तो पलाईयों की सेना बढ़ी डर गई उन्हों ने कहा पलाईयों के तुम मरवाने लाए हम दो रहाई है जा रहे हैं ये तो लाखों लोग सबकों पर दिखाई को रहे हैं रास्ते में लेकिन एक धेला भी नहीं पाराएं इसलिए धोबी को कह दिया भाई तेरा काम है कपड़ा दोना चमार को कह दिया तेरा काम है चमड़ा छेलना खटिक पासी को कह दिया सुवर चराओ सब्जी बेचे ओपे पासी क्यों सबत्र jing अजम्रा करेशी को की काटो तो याद हो कि कह दिया तुम अपना खेती करो भाईषपालो कुर्मी को क्या तुम अपना ख़ल जोतो थो लड़ेगा जरता कम भाईड राजा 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 के लड़ाई के से कोई दुनिया का ऐसा देष्क नहीं है, इतनी दिनों तब गुलाम रहा हूं। देढ़ लाग से जादा अंग्रेज को ही नहीं थे इसके सुट दस लाग ज्यारों लाग लोगों भरती करके प्रथम विस्यूद और जिती विस्यूद लड़वाया है यह भारत के लोग किराया पर साइनिक बन जाते तो फिर कैसे हम गुलाम थे है हम डेढ़ लाग से तो पुलाम कैसे हो जाते हैं चालीस करोड देंता के उपर डेढ़ी लाग साइसक करकर लोग तो इसलिए कि हमें जातियों में बाट अधिकार से बंचित किया जिस्ते हैं अगर हम सब को सासंद प्रसासंद में जम्यदार की बही होती उसमें आदव भी ह बहुता निविभाट में होटा कि मजाव कि अंतु छे टेट वह कि पाइशनके बाद के चोड़ार्वाइशन नियुक्त, कि लौट का हुए रामथ प्रामथ उस चाहता है, तो अब ये व्युक्त का साशंप्रसासन हो गया तो यह देश को अब गुराब मैं ब्रामथ चिद् के हमसे ज्यादा बड़ा ना कि आपने बताई हम आफ जैदा कोई कोई और जॉसका और जब तक भागेदारी का सवालर इस देश बंढोल रहेगा तत as the हम समसे बडे देश्यभक्त हैं, समसे बडे देश्यभक्त है, साशन मगर हमारी भागेदारी होती ही, आगरेज हमें गुलाब बना लेते क्या है, पूरा समाजी ख़ड़ा हो जाए, सच्चा देश्भक्ती की बात कर रहे हैं एक देश्भक्ती सब्दो में कही जाती है, एक देश्भक्ती जमी पर सच्चाई ना कहती है। है है अब की अब इस देज को गुलाम बना लिए को देश्क के हमोगों हुद कर से हुई को ने अन्य इस नहीं हो अब हो इस अब जंत आी के अरतिश मिला कर से अुब हुआ कोज़ देश कर रिओ को में मुझे एक हो फूरियो मरी है यहां भासर तो होंगे बिचार तो होंगे आगे के सब्सक्राइब इसको फैलाने के लिए और करोड़ों लोगों को जमा करने के लिए अपने अधिकार जितने लोग हैं अपने संगठन का नाम रिष्टर जरू कर दे दो दो चार संगठनों का और नाम दे दे हमारे पास तक वीस हजार संगठन आजे एक बड़ी ताकतवर लड़ाई दड़ी जा सकते बाई देख बात है राजनेश्टिक ताकत तो राजनेश्टि सकता तो आप तो नहीं है यह नालायक समा थी मैं दली समा से भी कहता हूँ और मराठा और जाट एक हो रहे उस हमाजी कांदुलर राजनेश्टिक नहीं है तो आप बने उपर भरोसा रखो किसी राजनेश्टिक आद्मी के उपर भरोसा रख करके आप तो यह दिकार को नहीं बचा सकते हूँ पूरे समाज को पयाता हूँ क्या वो जाट रहंदोलर के हुआ को यह देता था हूँ आइसा को नहीं आदो समाज निकल करके आता सकते हूँ आइसा बुजर को नहीं निकल करके आता हूँ वो पटेल जो हर्दिक पटेल के नेतरुत में लाखों लोग आ जाते हूँ आइसे प्रजापती गड़िया समाज को के नहीं उतर के आता हूँ हम वही चेतना पैजा करना चाहते है कि समाज की भी एक टाकत होती है समाज भी लगाई कर सकता है यह जरूरी नहीं कि संसर में यह आवाद उठे तो बात उठे अब उना जाट भाईयों का संसर में कोई आवाद नहीं पटेलों का संसर में कोई आवाद नहीं उनकी बाते माम नहीं गई और संसर में हम लोग चिला रहे हैं हमारी बात नहीं गई अवज तो फुलिट्ट्र पार्टिक पुलिट्र राजनीतिक ताखत को बढ़वारा है आधा ताकत को सुपरिक कोट ले जाए जो काम सुपरालामेट को करने में छह महीने लगे ने हैं वो तो यह दो जज़बाट करने ज़जमें ने दिया पोरे देश में राणी है यह तो और इस देश तो उजीपति उजीपतियों के साफ सचाहने चाहते हैं तो राजनीतिक ताकत पर एक समय में बाबासार टाक्टर पेटिकर ने कहा था कि यह कुझी है जिससे सारे ताले कुलिया लेकिन आपने कई चार कुलिया हूं कभी वीडिया में ताला खोलती है कभी सु आपका समाजी का अंदोलन का उधारा निचले में निकले है तो और लड़े उजीते जाठा अंदोलन में कोई मेता नहीं आए जा मेताओं का पहसकार किया हूं तो आप समाजी आपका समाज धरती पर उतर है जब हम आवाहन करें यह तैयारी है माई इसलिए एक नए अंदोलन के शुरुआ दियों बना करके किया जा रहा है यह पहला कांफरेंस है यह टेलीफोन पर एक कांफरेंस करी परचा भी नहीं है अब इसको धीरे धीरे तुरत फैला दिया जाएगा कोई लखनों में करानी की जिम्हेदारी ले ले कोई जिला सम्मेले दिल्ली में कैरे कोई बिहार में भगत ही है विहार का जिम्मेदारी लेकि कोई राजस्थान में ने करे यह टीए जो ओ यंद्ध को फेलाना है पड़ी तेरी से पूरे देश्ट करें तो वाक्त लोग बहुत है सूर्थ में अपनी बाद वहारी बाद करें सदस्यता का इसमें प्रतिकर सदस्यता का भी इसको प्रत है और समठटें अफिलिएशन का जो बहुत था हमारी जो इसमें प्रदेश के कमेटी में जो आकर की काम करना चाहते जिला कमेटी में इसका गठन एक तो जिन में होगा आज भी कुछ कर लिया जाएगा तो एक कांफिरेंस एक मकसस से है और क्यों यहां भासर से नहीं भासर तो हमें लोग देई लिए उसका इसको पढ़े काविया रच्छन है आके दाई है इसका इसको बादी बढ़े और तो पूरा कमेटी करें हमारे उसें जी है वो करें कि हाथी जी है इसारे लोग करें बगर चीज़ हमारे प्रोसेसर आर्मिक आलों की उससा मिलकर कि इसको किया जाएगा एक बहुत पावफुल आक्टोनन शुरू कि किया जा सकता यह फोन पर इतने लोग आगे और सब न लोग है तो लोग है 200-300-400 लोग को प्रहवत करने लादी तो मैं अंदर लिएक को देता हूं और जो अगली पंगजी में जो अपने मुचार देना चाहते इसी प्रेश्ट भूमी में मिचार दें और कारीकरम मैंने पहले कहां कि अ कारीकरम आक्षन का हासर का नहींकि है यह समय प्रहार का है, कोई संसेचा नहीं, यह जो लड़ाई का है, कोई भासन का नहीं, साथ साथ है, तो परमंदर जी भी को बाइक देता है, नाम संचाना है.